वेलकम गाइस तो आज हम एक्सरसाइज 1.5 का क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। तो देखिए हमारे पास एक यूनिवर्सल सेट है और दो सेट गिवन है। और हमसे उन्होंने बोला है कि आपने क्या करना है, जो हमने डी मोंगियस ला किए थे इनको वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई करने के लिए हम क्या करते हैं ऑलवेज इस चीज़ को भी कैलकुलेट करेंगे और इसकी लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को कैलकुलेट करेंगे और दोनों को इक्वेट कर देंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हम इसकी फ़र्स्ट पार्ट करते हैं और उसकी लेफ़्ट हैंड साइड है जो उसको कैलकुलेट करते हैं। वो है हमारे पास ए यूनियन बी फिर उसका कॉम्प्लीमेंट। तो सबसे पहले हम A union B find out करते हैं। तो उसमें हमारे पास आ जाएँगे two three four five six seven and eight. तो ये हमारे पास ए यूनियन बी सेट आ गया। तो अब हम इसका कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं। तो two three four five six seven eight से तो ये आ जाएगा हमारे पास वन कोमा नाइन। तो अब हम बेसिकली राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे। तो राइट हैंड साइड हमारे पास अब क्या है उसकी A complement intersection B complement. तो इसके लिए हम ए कॉम्प्लीमेंट निकालते हैं। तो वो आ जाएगा हमारे पास two four six eight, that means one, उन्होंने टू रिमूव कर दिया, उन्होंने फोर रिमूव कर दिया, सिक्स रिमूव कर दिया और एट। तो हमारे पास बचे one three five seven and nine. तो अब उसी तरह से हम बी कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे। तो बी कॉम्प्लीमेंट के केस में उन्होंने two three five and seven को रिमूव किया। तो हमारे पास एलिमेंट्स जो आए वो आए one four six eight and nine. तो अब हम क्या करते हैं, इन दोनों की इंटरसेक्शन कैलकुलेट करते हैं। तो इनके इंटरसेक्शन में देखिए एक तो वन कॉमन आ रहा है और एक नाइन कॉमन आ रहा है। तो डैट मीन्स यहाँ से हमने ये निकाला और यहाँ से ये निकाला, वो दोनों इक्वल आ रहे हैं। तो डैट मीन्स ये हमारा रिजल्ट क्या हो गया, वेरीफाई हो गया। अब हम सेकंड वाले पार्ट को वेरीफाई करते हैं। तो उसमें हमारे पास गिवन है कि ए इंटरसेक्शन बी किसके इक्वल होगा। तो सबसे पहले हम लेफ़्ट हैंड साइड सोल्व करते हैं, वो है, तो सबसे पहले हम A intersection B find out करते हैं। तो इंटरसेक्शन में हमारे पास एक तो टू कॉमन है, अकेला टू ही एक कॉमन एलिमेंट है। तो अब हम उसकी क्या कर देंगे, कॉम्प्लीमेंट। तो यूनिवर्सल से टू को रिमूव कर देंगे तो आ जाएगा हमारे पास one three four five six seven eight and nine.
अब हम क्या करते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट हमने निकाला हुआ है, अब उन दोनों की यूनियन करते हैं तो वो आएगा देखिए one three four five six seven eight and nine. देखिए इन दोनों की यूनियन की तो हमारे पास ये वाला सेट फॉर्म होगा। तो यहाँ से भी देखिए जो ये दोनों सेट्स हैं हमारे पास वो क्या आ रहे हैं, इक्वल आ रहे हैं। तो डैट मीन्स ये भी रिज़ल्ट जो है हमारे पास वो वेरीफाई हो गया। तो हमने दोनों तरह से इसको सॉल्व किया और ये रिज़ल्ट वेरीफाई हो गया। वेरिफिकेशन के लिए ऑलवेज आपको उसकी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को सॉल्व करना पड़ता है।